Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आज हम लोग कर रहे हैं एडुकार्ट स्पेशल सीरीज़ का पेपर नंबर नाइन का सेक्शन नंबर ई। ये पेपर थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, इसलिए इसको आराम आराम से हम लोग टाइम दे करके करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे। तो देखिए, अब हम कर रहे हैं आज क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, जो कि एक value based case study based question है। तो पहले मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूँ। तो देखिए, वैल्यू बेस में इनको देख करके डरा मत करिए, जो आपको पूरा पैसेज रहता है। ये पैसेज क्या होता है, एक आपको बाहर की नॉलेज दिया करता है। इसका मतलब ये नहीं रहता कि ये डरवाना चाह रहा आपको, ये बाहर की नॉलेज देता है। तो सीख लीजिए, स्पेशली वो बच्चे जो बाद में जाके मैथ्स की तरफ से पढ़ेंगे उनके लिए नॉलेज थोड़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। जैसे मैं पढ़ रहा हूँ, one very useful application of integration is finding the area and volume of the curve figures. तो इंटीग्रेशन तो आपको क्लास ट्वेल्थ में आएगा, तो अभी तो कोई यूज़ नहीं है। मतलब कर्व फिगर का एरिया फाइंड करने के लिए क्या यूज़ करते हो, इंटीग्रेशन यूज़ करते हो। We couldn't typically get we that we couldn't typically get without using calculus. बिना कैलकुलस का यूज़ किए हुए हम उसको फाइंड नहीं कर सकते। Although there is no need to know anything about that topic. कह रहा हालांकि यहाँ पर इस टॉपिक के बारे में ज़्यादा जानकारी की कुछ ज़रूरत नहीं है। इसने खुद कह दिया है कि इसके बारे में ज़्यादा जानकारी की ज़रूरत नहीं है, मतलब ऊपर की लाइनें अगर आप भूल भी जाएं तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। Mrs Meera wanted to use the concept of concept to help student figure out what is how how area and enclosed surface that could be easily calculated using parabolic curve. अब यहाँ पे भी इन्होंने एक पैराबोलिक कर्व का नाम ले लिया। तो पैराबोलिक कर्व के बारे में आप क्या जानते हैं? एक ऐसा इक्वेशन जिसमें पावर टू हो, x की पावर कितनी हो, टू हो, उसका उस इक्वेशन को बोलते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब थोड़ी सी यहाँ मैं बात करूंगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन के बारे में। आइए देखते हैं, हल्की सी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के बारे में बात कर लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन कुछ इस टाइप का है कि हमको बात करनी पड़ेगी। दोस्तों, आपके पास जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता है या क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होता है, p x equal to a x square plus b x plus c. जब आप इसको ग्राफ में ड्रॉ करते हो तो बच्चों ये पैराबोला को रिप्रेजेंट करता है। पैराबोला, पैराबोला क्या होता है बच्चों? एक यू शेप की ज्योमेट्री होती है, इसको बोलते हैं पैराबोला। तो अगर डिपेंड करता है कि अगर a ग्रेटर देन जीरो है, मतलब a जो है ग्रेटर देन जीरो है तो पैराबोला ऊपर की तरफ जाएगा, और अगर a लेस देन जीरो है, लेस देन जीरो मतलब निगेटिव, तो पैराबोला किसकी तरफ जाएगा? नीचे की तरफ। फॉर एग्जाम्पल बात करूं मैं कुछ क्वेश्चंस की, तो देखिए यदि आपके पास क्वेश्चन है three x square plus five x plus six, ये आपके पास कोई पॉलिनोमियल है p x equal to three x square plus five x plus six, तो यदि मैं इसको कंपेयर करूं a x square plus b x plus c से, तो बच्चों ए की वैल्यू क्लियरली क्या दिख रही है, थ्री। इसका मतलब जो इसका पैराबोला जाएगा कहाँ जाएगा, ऊपर की ओर। और अगर मैं बात करूं आपके पास p x equal to One minus six x square. तो इसको पहले अरेंज करो, तो कैसे लिखोगे इसको? एक्स स्क्वायर का टर्म क्या है? Minus six x square plus x है ही नहीं, मतलब जीरो एक्स, और प्लस का कितना? वन। तो यदि कंपेयर किया जाए तो ए की वैल्यू कितनी है? माइनस सिक्स, बी की वैल्यू कितनी है? जीरो, और सी की वैल्यू कितनी है? वन। हालांकि यहाँ पर समझाने के लिए आपको केवल ए की जरूरत है, और ए यहाँ पर बताइए पॉजिटिव है कि नेगेटिव है?
Negative.
नेगेटिव। पिछले केस में ए क्या था? पॉजिटिव, तो पैराबोला ऊपर की तरफ गया था। अब इस समय ए नेगेटिव है तो पैराबोला कहाँ जाएगा?
नीचे।
नीचे की तरफ। ठीक है बच्चों, तो ये कंसेप्ट यहाँ पर पैराबोला के बारे में बात किया गया है। तो आपके सामने जो कर्व फिलहाल इस क्वेश्चन में दिया गया है, the diagram shows a sketch of the curve y equal to thirty six minus x square. जो कर्व आपके पास दिया गया है y equal to thirty six minus x square, तो जरा कर्व के बारे में देखते हैं। y equal to thirty six minus x square, तो ये y is equal to minus x square plus thirty six. देखिए एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है यहाँ पे a बोलिए कितना है?
Minus
माइनस वन, बी कितना है?
thirty six.
जीरो है, बी कितना है?
Zero.
जीरो, और c कितना है?
Thirty six.
थर्टी सिक्स है। बोलिए समझ में आया कि नहीं आया? क्योंकि जब आप इसको लिखेंगे तो इसको लिखेंगे minus x square plus zero into x plus कितना? थर्टी सिक्स। तो यहाँ बताइए जो ए है लेस देन जीरो है कि ग्रेटर देन जीरो?
Zero.
नेगेटिव है, लेस देन जीरो यानी नेगेटिव है। तो ये जो ग्राफ जाएगा हमारा बच्चों बताओ कैसा जाएगा, ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा?
नीचे।
नीचे जाएगा भाई, ए लेस देन जीरो होता है तो नीचे जाता है। ओके, नहीं नहीं ऐसा मत बोलिए नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे कुछ भी, सीधे बोलिए डाउनवर्ड। क्या बोलेंगे?
Down.
डाउनवर्ड। खुद कंफ्यूज क्यों होना है ना। चलिए तो अब देखिए ये हमको उसने ग्राफ बना करके दे दिया, अच्छी बात है, उसने हमें ग्राफ बना करके दे दिया है। कौन सा कर्व है हमारे पास? इस कर्व का नाम है y equal to thirty six minus x square. ये हमको कर्व का ग्राफ बना के दे दिया, अच्छा किया इसने। हम इस ग्राफ को ले चलते हैं ऑपरेशन थिएटर में जहां पर हमें इसको सॉल्व करना है। तो ये हमारे पास ग्राफ है, इसी के साथ हम ग्राफ के साथ पूरी अपनी लड़ाई करेंगे जो हमें सॉल्व करनी है। ये लीजिए, ये ग्राफ हमने ले लिया है और हम अपने ऑपरेशन थिएटर में इस ग्राफ को ले आए पकड़ करके। ये हम ग्राफ को ले आए हैं, ओके। और कलर भी मैंने चेंज कर लिया है जिससे कि आपको दिखाई दे। अब आते हैं भाई साहब क्वेश्चन पे। देखिए जी, ये होता है बच्चों वाई एक्सिस, क्या होता है ये, और ये क्या होता है एक्स एक्सिस, क्या होता है ये एक्स एक्सिस, ठीक है ना। अब कुछ चीज़ों को आप याद रखिए बच्चों, एक्स एक्सिस पे आपके जो पॉइंट होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं। पहला पॉइंट क्या होता है वन कॉमा जीरो, दूसरा पॉइंट क्या होता है टू कॉमा, तीसरा पॉइंट क्या होता है थ्री कॉमा।
Zero. Zero.
मतलब बच्चों एक्स एक्सिस पर जितने भी पॉइंट होते हैं, एक्स एक्सिस में हर पॉइंट का जो वाई कोऑर्डिनेट होता है वो कितना होता है जीरो। इसलिए एक्स एक्सिस का इक्वेशन होता है y equal to zero, y equal to zero, ठीक है ना।
इसी तरीके से ये वाई एक्सिस है, तो वाई एक्सिस में कौन सा कोऑर्डिनेट जीरो होता है?
X
एक्स कोऑर्डिनेट, क्योंकि वाई की जो आपने पढ़ा होगा, वाई में आपके पास कैसे आता है एक्सिस में पॉइंट जीरो कॉमा वन आता है ना, जीरो कॉमा टू।
yes
तो वाई में जो वाई एक्सिस की इक्वेशन होती है, वाई में एक्स का सारे कोऑर्डिनेट कितने होते हैं? जीरो। तो आप तो मैं कहूँगा आपसे कि आप लिख लीजिए equation, equation of X axis, क्योंकि बहुत बच्चों को ये भी नहीं पता है अभी कि एक्स एक्सिस की इक्वेशन क्या होती है, y equal to zero. Equation of Y axis, Y axis की इक्वेशन क्या होती है? एक्स इक्वल टू जीरो। मतलब एक्स एक्सिस में वाई जीरो होता है और वाई एक्सिस में एक्स जीरो होता है, और दोनों जहां जीरो होते हैं उसको बोलते हैं ओरिजिन। क्या बोलते हैं?
Origin
ओरिजिन में एक्स भी जीरो और वाई भी जीरो। आइए, तो अब हमारे पास कर्व है, हमारे पास जो कर्व है वो कितना है? हमारे पास कर्व इक्वल टू है thirty six minus x square, thirty six minus x square. ये हमारे पास पैराबोला की इक्वेशन दी गई है। क्वेश्चन ने कहा है, मैं कुछ नहीं कह रहा हूँ, क्वेश्चन ने कहा है कि ये आपके पास एक पैराबोला की इक्वेशन दी गई है। ओके फाइन, पैराबोला की इक्वेशन दी गई है। अब आगे देखते हैं आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है। Let point P x comma y and A be the area of the rectangle P Q R S. चलो भाई साहब, इसके अंदर एक पॉइंट पी है और इस पॉइंट पी का नाम क्या है बच्चों? एक्स कॉमा वाई। बोलो, दिया है कि नहीं दिया?
yes
और आपके सामने एक रेक्टेंगल बन रहा है पी क्यू आर एस।
R
भाई मैंने नहीं कहा है कि रेक्टेंगल है, क्वेश्चन ने कहा है रेक्टेंगल है पी क्यू आर एस। अब आप इतना तो जानते होंगे कि रेक्टेंगल की जो आमने सामने की साइड्स होती हैं वो क्या होती हैं?
equal
इक्वल होती कि नहीं होती बोलो?
R
मतलब रेक्टेंगल है तो पी क्यू इक्वल किसके होगा?
R R R
आर एस के। पी क्यू इक्वल किसके होगा? आर एस के। और आ, और पी एस किसके इक्वल होगा?
Q R
क्यू आर के। चलो बच्चों अब जरा देखो, मेरे को सवाल का जवाब दो कि ये अगर एक्स है, ये अगर एक्स है, ये पॉइंट अगर एक्स है, ओके, ये पॉइंट कितना है?
कौन एक्स है?
एक्स कॉमा वाई, पॉइंट कितना है? एक्स कॉमा, तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट ये है, ये इसका पहला कोऑर्डिनेट एक्स दिया गया है, तो मुझे बताओ जरा कि ये डिस्टेंस कितनी होगी।
वाई। क्या मैं समझ नहीं पाया।
फिर से बताता हूं मैं, ये देखिए मैं कह रहा हूं कि अगर ये पॉइंट के कोऑर्डिनेट आपको दिए गए हैं एक्स कॉमा वाई, तो मैं आपसे पूछ रहा हूं ये डिस्टेंस कितनी होगी।
ये भी एक्स ये भी वाई एक्स कॉमा वाई।
भाई गलत बोल रहे हैं, एक्स कॉमा वाई नहीं होगी, ये डिस्टेंस ओनली एक्स होगी। ये डिस्टेंस ओनली क्या होगी? एक्स होगी। जैसे मान लीजिए आपके पास कोई पॉइंट थ्री कॉमा फोर है और मैं पूछूं, ये मैंने परपेंडिकुलर डाल दिया, मैंने बताइए ये डिस्टेंस कितनी होगी, तो आप क्या कहना चाहिए आपको? थ्री, और ये डिस्टेंस कितनी होगी? फोर। तभी तो आप थ्री और फोर पे पहुंचे होंगे, एक्स में थ्री चले होंगे और वाई में कितना चले होंगे? फोर। तो अगर आपके पास ये एक्स कॉमा वाई है तो ये डिस्टेंस कितनी रही होगी?
X
एक्स, ओके, और ये डिस्टेंस कितनी रही होगी बताइए? वाई, वेरी गुड। तो ये नीचे वाले डिस्टेंस है एक्स और ऊपर वाली डिस्टेंस कितनी है?
Y.
वाई। अच्छा अगर ये एक्स है तो ये कितनी रही होगी?
ये भी
ये भी एक्स, यस और नो?
हाँ।
ये भी एक्स तो ये भी कितनी है? एक्स। क्लियर हुआ ना? ओके, अच्छा ये वाई है तो ये भी कितनी होगी?
Y.
वाई। क्यों? क्योंकि रेक्टेंगल है। क्या है? रेक्टेंगल है। बोलिए यस और नो।
Yes.
अच्छा इतना हिस्सा इधर का एक्स है तो इधर का भी कितना होगा और ये वाला हिस्सा भी कितना होगा?
X.
तो मुझे रेक्टेंगल देख करके बताइए कि टोटल लेंथ कितनी बन गई?
X. Two.
टू एक्स। और टोटल ब्रेड्थ कितनी बन गई?
Y.
वाई। टोटल ब्रेड्थ कितनी बन गई?
Y.
वाई। ठीक है, तो लेंथ हो गई और ब्रेड्थ हो गई। अब मैं यहां पर बात करता हूं एरिया की। किसकी बात करता हूं?
Area.
एरिया की। तो एरिया ऑफ द रेक्टेंगल आप सब जानते हैं कि एरिया इज इक्वल टू होता है length into breadth. Length into होता है कि नहीं होता?
हाँ।
तो यहां पर बताइए कि आपके पास लेंथ कितनी है?
Two X.
वेरी गुड। आपके पास ब्रेड्थ कितनी है?
Y.
वेरी गुड। तो आंसर एरिया कितना आ गया?
Two
टू एक्स वाई। एरिया कितना आ गया?
Two X.
और ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में एक्स की वाई की वैल्यू कितनी दी है? Thirty six minus x square.
X square.
तो मैं यहाँ पे क्या thirty six minus x square लिख सकता हूँ?
Yes sir.
तो ये हो गया इसका एरिया। क्या हो गया इसका? तो इस क्वेश्चन में एरिया भी आपसे पूछा गया है, तो आपका आंसर आ जाएगा।
Area.
देखिए क्वेश्चन में पूछा गया what is the area of the, देखो हाँ क्वेश्चन में पूछा गया है the area of the rectangle P Q R S and find the value of area at x equal to three. दो मार्क्स का क्वेश्चन है। कितना है? दो मार्क्स का क्वेश्चन है। तो हमने एरिया निकालना है कब? जब एक्स की वैल्यू कितनी है?
Three.
हाँ ये ध्यान से देखिएगा, जब x की वैल्यू थ्री है। तो आइए वापस क्वेश्चन में, तो एरिया तो हमने निकाल लिया है, निकाला है कि नहीं निकाला? बोलो कितना एरिया निकाला है? टू एक्स नहीं है, two x into thirty six minus x square.
Three thirty six minus
हाँ तो जो रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल का एरिया हमारा जो है निकल चुका है, है ना? ये रेक्टेंगल का एरिया हमारा आ चुका है, यही आया है ना? इसको बड़ा कर देता हूं मैं, अब ठीक है, है ना? तो ये रेक्टेंगल का एरिया हमारा आ चुका है two x into thirty six minus x square. और क्वेश्चन जो है वो आपसे एरिया पूछ रहा है कब? जब एक्स की वैल्यू कितनी है?
Three.
देख लीजिए भाई, यकीन नहीं है आपको, देख लीजिए। क्वेश्चन पूछ रहा है एरिया की value at x equal to कितना बेटा?
Three.
थ्री। अगर आप एरिया में एक्स की वैल्यू पर एरिया निकाल लेंगे तो आपको दो मार्क्स मिल जाएंगे। आइए निकालते हैं एरिया x इक्वल टू थ्री पर। तो हमसे पूछा गया है एरिया निकालो जब x इक्वल टू थ्री है, तो a is equal to two, बोलो x की जगह पे क्या रखूं?
Three.
हाँ, और थर्टी सिक्स माइनस एक्स का स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर कितना होता है?
Nine.
नाइन। टू थ्री जा, और थर्टी सिक्स में से नाइन गए, बोलो कितना हुआ?
Six. Twenty eight.
ट्वेंटी सेवन।
Yes sir, twenty seven.
बोलिए क्लियर?
हाँ।
हाँ, अब चलिए मल्टीप्लाई करिए, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, कैरी आई फोर, सिक्स टू जा twelve and twelve plus four, how much? Sixteen.
One sixty two.
Okay, तो आंसर कितना हो गया? वन सिक्सटी टू। और एरिया है तो क्या आएगा? स्क्वायर यूनिट। क्या आएगा? स्क्वायर यूनिट, बिकॉज हमको पता नहीं कि सेंटीमीटर है कि मीटर है व्हाटसएवर, तो हमें डायग्राम में देखिए सेंटीमीटर मीटर कुछ नहीं दिया है, तो आंसर आएगा कितना? वन सिक्सटी टू स्क्वायर यूनिट। तो चलिए आइए देखते हैं, आंसर देखते हैं यहाँ पर हमने, यस एग्जैक्टली ये देखिए आंसर आया है, बल्कि हमने ज़्यादा सही किया है, इन भाई साहब ने नहीं किया है, इनको यहाँ पे लिखना चाहिए वन सिक्सटी टू।
square unit.
Yes.
बोलो समझ में आ गया? एनी प्रॉब्लम? तो एक पार्ट तो ये हो चुका है। चलिए दूसरा पार्ट देखते हैं, इसमें क्या कहा गया। पहले नीचे वाला, find the area of the triangle O H K. ओहो, ओ एच के ट्रायंगल देखना पड़ेगा डायग्राम में। ये ओ है, ये एच है और ये क्या है भाई साहब? के है, ठीक है ना। तो एक बार फिर से इस डायग्राम को हमको लेके चलना पड़ेगा ऑपरेशन थिएटर में, फिर हम इसको कलाकारी करेंगे इसके साथ, क्योंकि पिछले डायग्राम ने हमें काफ़ी कलाकारी कर ली तो वहाँ पे जगह बची नहीं है। अब ये देखिए, ये आपके पास है फिलहाल, आपको निकालना है ओ एच के का एरिया। ये पॉइंट है ओ और ये पॉइंट है एच और ये पॉइंट है क्या बेटा? के। अभी अभी ओ पॉइंट आप जानते हैं, ओ एच के का एरिया, ट्रायंगल का एरिया। तो भैया सबसे पहले ट्रायंगल बना दो। ये मैंने जोड़ करके क्या बना दिया भाई साहब? एक ट्रायंगल।
Triangle.
तो आपको इस ट्रायंगल का एरिया निकालना है। ध्यान से देखिए, ये एंगल कितने डिग्री है?
Nine
90 डिग्री, मतलब राइट एंगल ट्रायंगल है। और राइट एंगल ट्रायंगल का जो एरिया होता है वो होता है हाफ बेस इंटू हाइट। तो यहाँ पे बेस कितना है बोलो? ओ एच।
O H O H
बेस कितना है और हाइट कितनी है भाई साहब? ओके। हाइट कितनी है?
K
ओके। अब बताइए कौन मुझे बच्चा ओ एच की वैल्यू बता सकता है? बट मैं एक हेल्प कर देता हूँ, आपके पास जो y इक्वल टू है thirty six minus x square, yes ये आपके पास दिया है y equal to thirty six minus x square. क्या कोई मुझे ओ एच की वैल्यू बता सकता है?
Three
आपने कहा ओ एच की वैल्यू थ्री है। देखिए कैसे आएगी, देखते हैं। देखो यहां से ये एच वाला पॉइंट जो है, ये एच वाला पॉइंट जो आपको दिख रहा है, बताइए वो किस एक्सिस पे है?
X
वेरी गुड, एच वाला पॉइंट किस एक्सिस पे है?
X
और अभी अभी मैंने बताया था कि एक्स एक्सिस पे कोई भी पॉइंट बैठा होता है उसका वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है?
Zero. Zero
ओके, तो एस एक्सिस पे वाई कोऑर्डिनेट जीरो होता है, इसलिए अगर आप y equal to zero put करते हैं तो यहाँ पे y की वैल्यू जीरो पुट करिए, तो y की जगह पे कौन खेल रहा है? Thirty six minus equal to कितना?
X square Zero
तो माइनस एक्स स्क्वायर इधर जाकर के हो जाएगा ये माइनस थर्टी सिक्स, माइनस से minus cancel, x equal to under root thirty six, मतलब x इक्वल टू कितना? प्लस माइनस सिक्स, मतलब एक्स एक्सिस पर दो पोजीशन है, एक्स एक्सिस पर दो पोजीशन है, एक है प्लस सिक्स और एक है माइनस सिक्स, मतलब जो अपना ग्राफ है वो एक्स एक्सिस को दो जगह पे काट रहा है, एक सिक्स पर और एक माइनस सिक्स पर।
Minus
तो ये वाला जो पॉइंट बनेगा ये बनेगा सिक्स कॉमा जीरो, क्या बनेगा?
Six comma three
और ये जो पॉइंट बनेगा ये बनेगा माइनस सिक्स कॉमा जीरो। तो हमें क्या चाहिए था? हमें तो ये चाहिए था ना, बोलो हाँ। तो ये डिस्टेंस कौन बताएगा कितनी होगी? ये डिस्टेंस, वेरी गुड। अरे भाई कोऑर्डिनेट सिक्स आ गया है तो ओरिजिन से सिक्स दूरी पर है, तो यहाँ पे कितना हो गया? सिक्स हो गया। कितना हो गया? सिक्स। चलिए अब ये डिस्टेंस निकालनी है, बताइए ये डिस्टेंस किसके अलोंग है?
Y axis.
वाई एक्सिस के अलॉन्ग है। और ये वाला जो पॉइंट है वो किस एक्सिस पर बैठा हुआ है?
Y axis.
तो वाई एक्सिस पर कौन सा कोऑर्डिनेट जीरो होता है?
X.
एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होता है। तो वाई एक्सिस का एक्स कोऑर्डिनेट हम जीरो कर देते हैं। तो जो हमारे पास इक्वेशन है वो कौन सी इक्वेशन है? हमारे पास इक्वेशन है y equal to thirty six minus कितना एक्स स्क्वायर, और इसमें किसकी वैल्यू जीरो पुट करनी है?
Minus
X की। तो y equal to thirty six minus zero का square, so y equal to कितना आ गया?
thirty six.
थर्टी सिक्स। मतलब ये जो पॉइंट है हमारे पास में, ऊपर में जो पॉइंट मिलने वाला है, ये पॉइंट हमको मिल गया जीरो कॉमा थर्टी, मतलब ये जो हाइट है ये कितनी मिल गई हमको?
Six. Thirty six.
वेरी गुड, ये हमारे पास जो हाइट है हमको थर्टी सिक्स मिल गई है। अब हमें निकालना है एरिया। क्या निकालना है?
Area.
तो भैया एरिया का फॉर्मूला हर कोई जानता है, one upon two base into height, one upon two base into, चलो तो इसको नीचे कर लेता हूँ solve.
Height.
Area equal to half, बोलो जी बेस कितना मिल गया? ओ एच कितना मिला है?
O H. Sir six.
ओ एच मिल गया छः, और हाइट कितनी मिल गई भाई साहब?
Thirty six.
बिल्कुल सही थर्टी सिक्स। तो काट दो इसको, दो से कितने बार कट गया? तीन बार। तो thirty six multiply by three, answer कितना? One hundred eight, one hundred eight.
Eight.
Square unit जरूर लगाइएगा, स्क्वायर यूनिट। चलिए चेक करते हैं तो आंसर ट्रायंगल का वन हंड्रेड एट आया है कि नहीं आया है। ओके, ये है आंसर शीट हमारे पास, करेक्ट आंसर, आंसर है ट्रायंगल का वन हंड्रेड एट स्क्वायर यूनिट, और आपको मिल गए यहाँ पर वन मार्क्स, और इस पे तो टू मार्क्स आपने पहले ही लूट लिए हैं। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं, find the non zero value of x for which a equals to zero. Okay, कह रहा है कि <clears throat> x की नॉन जीरो वैल्यू फाइंड करो जिसके लिए एरिया की वैल्यू कितनी है? जीरो है। देखना भाई ध्यान से, x की नॉन जीरो वैल्यू फाइंड करो जिसके लिए एरिया की वैल्यू कितनी है?
Zero.
जीरो। तो पहले तो आप एरिया देखो कहाँ निकाला है आपने, एरिया की वैल्यू आपने क्या निकाली थी? एरिया
Thirty six minus x square.
नहीं नहीं गलत बात, एरिया आपने ये निकाला था, देखिए ये है एरिया टू एक्स ब्रैकेट में thirty six minus x square, याद आया?
Yes sir.
तो अपन फिर से एरिया के चक्कर में पड़ गए। आइए सॉल्व करते हैं कि भाई हमारे पास जो एरिया है, एरिया हमारे पास है area equal to two x bracket में थर्टी सिक्स माइनस कितना एक्स स्क्वायर, ये हमारा एरिया है।
X
अब क्या कह रहा है, इसको सॉल्व कर लो, area equal to two into thirty six यानी कितना हो गया seventy two x, okay minus two x का क्यूब। बोलो यस और नो।
Yes sir.
अब कह रहा वो पॉइंट फाइंड करो एक्स के जो एरिया जिन पर जीरो हो, मतलब क्या कह रहा है, एरिया को किससे कंपेयर करो?
Zero.
जीरो से। एरिया को किससे कंपेयर करो? जीरो से। आइए एरिया को जीरो से कंपेयर करते हैं। एरिया की वैल्यू कितनी दी गई है? Seventy two x minus two x का क्यूब, यही है, इक्वल टू कितना, जीरो।
Yes.
Zero.
तो यहाँ से देखो क्या कॉमन आ सकता है, टू कॉमन आ सकता है, एक्स कॉमन आ सकता है।
Yes, sir. Yes, sir.
हाँ।
अगर मैंने टू कॉमन लिया तो अंदर कितना बचा, थर्टी सिक्स, और मैंने यहाँ पे कॉमन लिया तो क्या बचा, अंदर एक्स का स्क्वायर इक्वल टू कितना,
X
Zero.
ओके। दो चीज़ों का प्रोडक्ट जीरो है तो या तो ये जीरो और या तो ये जीरो। तो आइए देखते हैं अपने पास में, either two x equal to zero, so x equal to zero divided by two, so first answer आ गया हमारे पास एक्स इक्वल टू क्या होगा, जीरो।
zero.
सेकेंड की बात करते हैं, thirty six minus x square equal to zero, so thirty six equal to कितना हो गया, एक्स स्क्वायर।
X square.
तो x equal to under root thirty six, so x equal to कितना हो गया, प्लस माइनस सिक्स।
Six.
बट हमने x को क्या मान के चला है, डिस्टेंस बोल रहा है, है ना, find the value of x, so okay no problem. चलो x के दो आंसर आए हैं, एक आया है प्लस माइनस कितना,
Six.
Six.
सिक्स। चलिए आइए देखते हैं तो क्या है आंसर हमारे पास। कह रहा है कि x की वैल्यू फाइंड करिए, तो देखते हैं, यस करेक्ट आंसर हमारे पास में है x equal to plus minus six. कह रहा था एरिया जीरो करो, एरिया जीरो करो तो x की वैल्यू क्या होगी।
Zero.
हाँ अब देखो आप कहोगे कि सर आपने आंसर में तो जीरो भी निकाला x की, बट आप जीरो क्यों नहीं ले रहे हो, क्योंकि क्वेश्चन ने पहले ही आपको धमकी दे रखी है कि उसे नॉन जीरो वैल्यूज चाहिए। कौन सी वैल्यू चाहिए, ये देखिए, find the non zero values of x, values of x मतलब x की वैल्यू जीरो आएगी, उसको आपको एक्सेप्ट नहीं करना, आप उसको एक्सेप्ट
Zero. X.
नहीं कर
नहीं करना। बोलिए क्लियर हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन है, find the length of the line segment H K. चलो भाई एच कहाँ है, के कहाँ है, ये है एच और ये पॉइंट क्या है, के।
K.
तो बहुत ही सिंपल है, आपको याद होगा ये पॉइंट हमने निकाला था जीरो कॉमा थर्टी सिक्स और ये वाला पॉइंट निकाला था six comma Zero.
Thirty six. Six comma zero.
Diagram में हमने इसके पहले इसका पॉइंट निकाल लिया है, ऊपर निकाला था जीरो कॉमा थर्टी सिक्स और ये क्या निकाला था सिक्स कॉमा जीरो।
Zero.
तो हमें इसके बीच की डिस्टेंस निकालनी है, क्या निकालनी है, डिस्टेंस। तो ये देखिए कुछ ऐसा हालत है, ऊपर बैठा है जीरो कॉमा थर्टी सिक्स और नीचे क्या पॉइंट बैठा है सिक्स कॉमा जीरो। तो इनके बीच की डिस्टेंस है, ये एच पॉइंट है और ये पॉइंट कौन सा है, ऊपर क्या है, ऊपर के है और नीचे क्या है, एच है।
नहीं ऊपर होगा। के ऊपर। एच।
तो चलिए डिस्टेंस निकालनी है, तो के एच की डिस्टेंस डब्बा लगा दिया जाता है मॉड लगा के, under root x two minus x one का स्क्वायर, तो सिक्स माइनस जीरो का square, y two minus y one का स्क्वायर, वाई टू कितना है जीरो और माइनस थर्टी सिक्स का स्क्वायर, नो प्रॉब्लम। तो ये कितना हो गया भाई साहब, ये हो गया सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स और ये क्या बचा थर्टी सिक्स का स्क्वायर, थर्टी सिक्स का स्क्वायर।
स्क्वायर।
ठीक है जी, <clears throat> क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
हाँ।
चलिए अब, अब इसको सॉल्व करते हैं हम लोग, देखिए कैसे सॉल्व होगा। अगर मैं यहाँ से थर्टी सिक्स अंदर ही अंदर कॉमन ले लूँ तो यहाँ पे कितना बचेगा, वन, कितना बचेगा, और ये थर्टी सिक्स दो बार है ना, तो एक बार निकल गया तो एक थर्टी सिक्स बचेगा कि नहीं बचेगा, तो बाहर थर्टी सिक्स निकलेगा तो क्या निकलेगा सिक्स, और आंसर कितना है रूट थर्टी सेवन।
वन। तो एक बचेगा। सेवन।
तो ये आंसर आ गया six root thirty seven unit, ठीक है ना। तो इसका आंसर कितना आएगा six root thirty seven unit. चलिए चेक करते हैं, यस एग्जैक्टली, हम्म सिक्स का स्क्वायर, और यहाँ पे देखिए लोगों ने पूरा सॉल्व कर दिया है, बट मेरा ज़्यादा बेहतर है क्योंकि इसमें कैलकुलेशन ज़्यादा महँगी पड़ेगी अपन को। Okay, so I am going with this answer, ये आंसर जो हमारा बेहतर है। ओके, और आपके पास अगर टाइम हो तो नो प्रॉब्लम, आप 36 का स्क्वायर की वैल्यू होती है 1296, वो भी रख करके आंसर निकाल सकते हैं। बोलो डन, क्लियर है? चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर 37 पे डिस्कस करते हैं, क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 37 है, Google Maps cartography, cartography team is working to improving the scalability quality of the maps. When you say, use the app on your mobile phone to zoom in using four finger, they are using a property tool called map maker to figure out, uh, scalability factors. A mathematical model is created for a type of object below cross section to test it scalability on maps app. देखिए ये जनरल नॉलेज था, इसका आपके क्वेश्चन से कोई वास्ता नहीं है।
नहीं
ये केवल ये बताया गया है कि जो गूगल मैप में आप जो देखते हो वो उसमें स्केलेबिलिटी गूगल टीम डेवलप करती है, तो आपको बिल्कुल एग्जैक्टली पता चलता है किलोमीटर कितना होगा, ये होगा वो होगा, क्योंकि आपके हाथ में तो एक कुछ इंचेस का मोबाइल है और उस इंचेस में आप पता लगा लेते हो कि ये टीम, ये जगह 1.5 किलोमीटर है, 2 किलोमीटर है, तो उसके बारे में नॉलेज दी गई है, बाकी कुछ मत करो। आ जाओ भाई क्वेश्चन पे आओ। In the diagram A C equal to 8। आ जाओ भाई, ए सी कहाँ है? ये है ए और ये है सी, तो ये ए सी इक्वल टू कितने सेंटीमीटर दिया गया है? 8 centimetre. C E equal to 4, C E equal to 4, C E 4 है। ओके, जो सी से लेकर के ई तक के डिस्टेंस है वो 4 है, और ए से लेकर के सी तक के डिस्टेंस, इसको मैं, अ, ब्लू कलर से बना देता हूँ जिससे कंफ्यूजन ना हो। ए से लेकर के <clears throat> सी तक की जो डिस्टेंस है सी, ए सी, वो कितनी है?
एट है। एट
8 है। अच्छी बात है। And the area of the triangle is B E C, और बी ई सी का एरिया ये देखिए, बी ई सी का एरिया बी है ये, सी है ये और ई है ये, तो बी ई सी का जो एरिया है वो कितना है, वो कितना दिया है? 4.2 स्क्वायर सेंटीमीटर। अच्छी बात है। देखिए यहाँ पे जो आपको बी सी दिख रहा है ये कैसा दिख रहा है, क्या ये राइट एंगल है कि नहीं है?
है।
नहीं नहीं, अ, wait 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 wait, right angle कहने के पहले थोड़ा सा वेट करिए।
नाइन्टी
देखिए ए सी एक ट्रांसवर्सल है और यहाँ पर ये ए एफ बी सी के पैरेलल दिख रहा है, हाँ तो ये राइट एंगल होना चाहिए। ओके चलो अभी आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। <clears throat> डायग्राम में तो कुछ ऊपर जिक्र नहीं है, नहीं है। चलिए तो ये 8 था और ये ब्लैक वाला पार्ट कितना बनाया था अपन ने?
ए सी एट है।
ये मतलब कटाएगा।
देखो ये तो राइट एंगल अपन को क्लियर दिख रहा है, दिख रहा है ना,
हाँ
Yes sir.
ये राइट एंगल क्लियर दिख रहा है, ये राइट एंगल भी क्लियर दिख रहा है, बोलो यस और नो।
Yes sir.
Okay, हम बात कर रहे हैं, हम इसकी बात कर रहे हैं, ये चीज की, ये जो है ये राइट एंगल है कि नहीं है, हम इसकी बात कर रहे हैं।
नहीं ये
थोड़ा सा वेट करते हैं, उसके बाद देखते हैं।
A C पी पे बन रहा है। सी
ट्रायंगल को बीच से काट रहा है तो
<coughs> रुक जाओ रुक जाओ, आगे देखते हैं। Another enlargement with center E maps, another enlargement with center E, E कहाँ है जी सेंटर में, इसमें डायग्राम में
तो साइड में यहाँ एट सर।
सर साइड में।
ये एट कहाँ से हो गया सर?
ई कहाँ है भाई, ये है, हाँ ठीक है।
सर कौन
Another enlargement with centre E maps triangle E B C into E F A, ठीक है। ट्रायंगल ई बी सी को ई एफ ए में इनलार्जमेंट करता है, ठीक है। ई बी सी को ई एफ ए में इनलार्जमेंट करता है। B C equal to three point six centimetre, तो बी सी जो है वो थ्री पॉइंट सिक्स है, बी सी जो है वो थ्री पॉइंट सिक्स है। Okay, the diagram A C, okay ठीक। On the basis of the following information answer the following question. An enlargement with centre A maps triangle A B C to A D E, A B C to A D E. Okay clear. देखो भाई पूरा का पूरा क्वेश्चन सिमिलर ट्रायंगल का है। किसका क्वेश्चन है? सिमिलर ट्रायंगल का। अब कुछ लाइनें आप बहुत ध्यान से सुनना, तब ये क्वेश्चन आपको समझ में आएगा। ये पहली लाइन क्या कह रहा है कि an enlargement with the centre maps A B C into A D E, मतलब जो छोटा ट्रायंगल ए बी सी है, ये ए बी सी जो छोटा ट्रायंगल है, इसका जो बड़ा व्यू है वो ए डी ई देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है?
A D
A D. मतलब कि कोई जैसे आपने ये, ये आपके छोटा ट्रायंगल था, आपने मोबाइल की स्क्रीन को जूम कर लिया, क्या कर लिया, तो इसका बड़ा जूम आपको देखने को मिल गया।
जूम।
तो ये पहले छोटा था ए बी सी और फिर आपको बड़ा सा देखने को क्या मिल गया, ए डी ई।
ए डी ई
तो इस चीज को मैं यहाँ पे लिखता हूँ, देखना आप, फिर ये कैसे फटाफट सॉल्व हो जाएगा। तो आपको ए बी सी जो होगा, क्या वो ए डी ई के सिमिलर होगा कि नहीं होगा, बताओ?
हो गया।
होगा ना।
हाँ।
नहीं बोल रहे हो सब लोग।
होगा
ए बी सी जो होगा ए डी ई के सिमिलर होगा कि नहीं होगा?
Yes sir.
अरे ए बी सी का जूम ही तो ए डी ई है।
Yes sir.
Okay, so A B upon बोलो क्या होगा? A D, A B upon A D equal to A C
B A D A E
upon क्या? A E equal to B C upon कितना?
D E
D E. ये एक स्टेटमेंट बन गया। ओके, ठीक है ना, ये सारी की सारी चीज़ें आगे हमें सिमिलर आ गई हैं।
yes
अब देखिए जो हमारे पास दिया गया है वो उन चीज़ों को हम लिख देते हैं। हमारे पास बी सी दिया है 3.6, area of the triangle हमारे पास बी ई सी कितना दिया है 4.2, बी ई सी हमारे पास दिया है 4.2। अब ये स्टेटमेंट तो आ चुका है, अब आगे देखते हैं क्या करना है। तो पहला क्या कर रहा है हमसे, पहला कह रहा है कि स्केल फैक्टर निकालो कि किस फैक्टर से दोनों ट्रायंगल जो हैं रेशियो हैं। स्केल फैक्टर मतलब समझते हो? स्केल फैक्टर समझो। स्केल फैक्टर का मतलब ये होता है कि जैसे मैंने कहा कि ये ट्रायंगल है, इसकी दो साइड है, 2, 3 और 4, बोलो हाँ। अब मैंने इसको स्केल करके, स्केल अप करके, जूम करके एक नया ट्रायंगल बनाया और इसकी साइड मैंने कर दी कितनी, 6, ये वाली साइड कर दी कितनी मैंने 6, ये मैंने कर दी कितनी
चार
Twelve.
12, ये कर दी मैंने कितनी 9।
Nine.
तो बताओ इसमें कितना स्केल किया मैंने, इसको Double नहीं किया मैंने, 3 गुना करा है, ट्रिपल, 2 3 जा 4, 2 4 3 जा और 3 3 जा, समझ में आया कि नहीं आया?
Done. Six. Nine. Twelve. Nine.
फिर से देखो, 2 3 जा 4 3 जा और 3 3 जा, तो 3 गुना हुआ कि नहीं हुआ?
सिक्स ट्वेल्व nine
हुआ।
तो आपको यही बताना है कि यहां पर जो ट्रायंगल ए बी सी है वो कितना स्केल अप हुआ है। तो देखो जी रुको, कैसे बता सकते हो? अपने पास, अपने पास एक साइड है ए सी, है कि नहीं है, और एक साइड क्या है ए ई।
yes A E
तो ए सी कितनी है, ए सी अपॉन ए ई, बोलो ए सी कितनी है, 8 है, और ए ई ये वाली 8 और ये वाली 8, क्योंकि भैया सी ई भी तो 8 है ना, सॉरी सी ई 4 थी, बोलो सी ई कितनी थी
एट सात
four
4, तो ए सी प्लस सी ई क्या हो जाएगा, ए ई हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा?
हो जाएगा।
तो 8 अपॉन कितना
Twelve.
12, 8 upon 12, 8 plus 4 कितना हो गया 12।
Twelve. Twelve.
तो देखो ध्यान से, ये आया कितना 4 2 जा 4 2 जा
Twelve.
पागल
और 4 3 जा 12। तो मतलब जो रेशियो आया वो कितना आया Two ratio three.
Three.
But रुको, अब कह रहा है find the scale factor of the enlargement. Enlargement मतलब कौन किसका बड़ा है, तो बड़ा वाला कौन सा है, ए ई है कि नहीं है बोलो?
Yes sir.
ए ई बड़ा है। ए ई किससे बड़ा है?
ए सी से।
A
ए सी से। ए ई अपॉन ए सी कितना है बोलो? Three upon Two.
two.
पलट देंगे ना, तो देख लेना कहीं जल्दबाजी में आंसर मत लिख के आना।
हाँ।
वो देखो कह रहा है कि कितने गुना बड़ा है, है ना, तो आंसर कितना होगा scale factor?
Yes sir.
Three upon two.
Two.
Three by two मतलब डेढ़ गुना, थ्री बाई टू मतलब डेढ़ गुना। एक और चीज देखो, मैं यहां पे लिख सकता हूं A E equal to three by two times of कितना? A C. A E equal to three by two times of कितना?
A C.
ए सी। मतलब ए ई जो है थ्री बाई टू टाइम्स है, और थ्री बाई टू का मतलब कितना होता है? One point Five, तो ए सी का है।
Five.
तो पहला आंसर इसका होना चाहिए थ्री बाई टू। वेट, अब भैया देखो इसमें इन लोगों ने लिख दिया है, ये बिल्कुल मतलब गलत तो नहीं है, मार्क्स तो उसको भी मिलेंगे, मगर उसने सुना नहीं है उसने क्वेश्चन ने क्या कहा है। उसने कहा है हाउ मच इनलार्ज, क्या बोला है?
How much
इनलार्ज। जैसे मैं बोलूंगा कि तुम्हारी हाइट तुम्हारे दोस्त की दो गुनी है, कितने गुनी है?
दो
मतलब जैसे मान लो ए की हाइट जो है बी की दो गुनी है, बी की कितने गुनी?
दो गुनी।
तो भैया अगर ए बी का दो गुना बड़ा है तो बी ए का आधा गुना होगा कि नहीं होगा?
बिल्कुल।
होगा कि नहीं होगा बोलो? अगर ए बी का दो गुना है तो बी ए का हाफ नहीं होगा क्या?
होगा।
बोले यस कि नो?
यस।
तो भैया इन लोगों को यहां पे बोला गया था क्वेश्चन में, देखो साफ साफ लिखा हुआ है क्वेश्चन में कि बताओ scale factor of the enlargement. किसका बताया था?
Enlarge.
इनलार्जमेंट मतलब कितना बड़ा है, तो कितना बड़ा है भैया? थ्री बाई टू टाइम्स बड़ा है। कितना बड़ा है?
Three by two.
तो यहां पर इन लोगों ने सुना नहीं है कि कितना बड़ा है, इन लोगों ने सीधे स्केल फैक्टर निकाल दिया और जो मन हुआ वो रख दिया, छोटा वाला ऊपर और बड़ा वाला
नीचे।
करा, वही है एट अपॉन फोर। सो आंसर आ गया टू अपॉन थ्री। बट भाई साहब यहाँ पे निकालना था कौन बड़ा है कौन छोटा है किसके रिस्पेक्ट में, तो जो बड़ा है बड़ा वाला ऊपर रहेगा, करेक्ट है? एनी प्रॉब्लम? तो इसका आंसर आएगा टू, थ्री बाई टू। कितना आएगा? हाँ शाश्वत क्या प्रॉब्लम पूछो।
Sir two by three भी चलेगा ना?
देखो टू बाई थ्री बिल्कुल चल जाएगा, गलत नहीं कर सकता सामने वाला, मगर उसमें ये लाइन जो लिख करके कह दिया ना, ये लाइन लिख करके कह दिया, ये लाइन लिख, ये लाइन लिख करके कह दिया।
डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो में आंसर।
जैसे मैंने तुमसे कहूं कि तुम दो दोस्त हो, तुम्हारे जेब में कुछ रुपए हैं और दूसरे के जेब में कुछ रुपए हैं, तो मैं पूछूं कि ये बताओ कि तुम्हारे जेब के रुपए उसके जेब के रुपए के, तुम्हारे जेब के रुपए आपस में कितने गुने हैं, कितने गुने हैं, ये ज्यादा कम मैंने नहीं बताया, कितने गुने हैं।
गुने
तो तुम्हारा सवाल पहले होगा, सर मेरे उसके रिस्पेक्ट में या उसके मेरे रिस्पेक्ट में, आप किसका किससे तुलना करना चाह रहे हो?
उससे मेरी
उससे मेरी तुलना करना चाह रहे हो कि मेरी उससे करना चाह रहे हो?
Yes sir.
अगर नमन के पास चालीस रुपए हैं और शाश्वत के पास बीस रुपए हैं, तो नमन का शाश्वत के साथ रेशियो आएगा टू रेशियो वन। कितना आएगा? Two ratio, but शाश्वत का नमन के साथ रेशियो आएगा वन रेशियो टू।
one
Two.
समझ में आया ना? तो यहाँ पर भैया ऐसा बोला है, इसने बोला कितना बड़ा, मतलब बड़ा वाला ऊपर और छोटा वाला
नीचे
नीचे।
नीचे, तो आंसर आएगा इसका
Three three upon
three upon two. चलो आगे, अगला है <clears throat> find the length A F. आ जाओ भाई, ए एफ की तलाश करें। कहाँ बैठा हुआ है ए एफ? ये ए है और ये क्या अपने पास में F है।
F.
एक इन लोगों ने ए एफ हमको देखो, ए एफ कैसे मिलेगा। यहाँ पर इन लोगों ने कहा है कि another enlargement of the centre E maps E B C E F A. ध्यान से देखो बच्चों, ट्रायंगल ई बी सी जो है, ये बड़ा वाला छोटा वाला ई बी सी और ई एफ ए, ये एक दूसरे के इनलार्जमेंट है। मतलब ई बी सी का जो जूम है, जो जूम हो रहा है वो कौन बन रहा है? ई एफ ए। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा बच्चों?
हाँ।
एक बार फिर से दिखा देता हूं, ये पूरा डायग्राम है आपके सामने, देख लो भाई। ई बी सी का जूम बन रहा है ई एफ ए, ये है ई बी सी, ई
E
ये सी हो गया और ये बी हो गया और ये हो गया ई बी सी। बोलो यस और नो।
Yes sir.
Yes sir.
और ई बी सी का जो जूम बन रहा है वो बन रहा है ई एफ ए। ये देखो ई बी का साथ गया ई एफ और फिर एफ ए।
E F.
बोलो यस।
Yes sir.
Yes sir.
भाई जब जूम बन रहा है तो दोनों सिमिलर होंगे कि नहीं होंगे?
होंगे।
होंगे।
तो ये एंगल 90 है तो ये भी कितना होगा?
Ninety.
ये एंगल कॉमन हो गया दोनों में,
हुआ।
Yes sir.
और ये वाला एंगल ये वाला एंगल के क्या होगा? इक्वल। यस और नो?
हाँ।
दोनों सिमिलर हो गए। आ जाओ, तो दोनों छोटे ट्रायंगल में करस्पॉन्डिंग पार्ट बना देते हैं। बोलो पहले वाले का पार्ट क्या है? ई बी। पहले वाले का पार्ट क्या है?
E B.
और इस वाले का पार्ट क्या है? E F.
F.
E B upon कितना?
E F.
E F. ठीक है, ई बी हो गया, ई एफ हो गया। अच्छा, इस वाले का पार्ट क्या है बेटा? बी सी। ये देखो बी सी है, बी सी के करस्पॉन्डिंग कौन है बेटा?
F A.
F A. B C के साथ है एफ ए। और कौन बच गया भाई साहब?
E C. E C.
ई सी। हाँ ई सी, ई सी अपॉन में कौन सा बोलो?
E C
ई ए है कि नहीं है?
E A.
Yes sir.
चलो अब जो जो पता है, अब आपसे क्या कह रहे हैं, find the length A F. अपन को ए एफ फाइंड करनी है बच्चों, देखो ये ए एफ फाइंड करनी है, हाँ या ना?
Yes sir.
A F find करनी है ना, हाँ।
हाँ।
तो अब जो जो पता है उसकी वैल्यू रखते जाओ। देखो आपके पास ई सी कितना था, ई सी आपको दिया गया था चार, कितना था? चार, और ए सी कितना था? आठ, ए सी कितना था? आठ था ना। ओके देखो ध्यान से, तो ई सी अपने पास में ई सी की वैल्यू जो यहाँ पे है मैं रखते जाता हूँ, देखो ध्यान से, ई सी की वैल्यू आ रही है अपने पास में कितनी? चार है, और ई ए चार प्लस आठ, बोलो बेटा कितना?
Yes sir.
बारह।
ट्वेल्व है ना।
हाँ।
Yes sir.
ओके बेटा बी सी की भी वैल्यू दी गई हमको, बी सी कितनी है?
Three point six.
थ्री पॉइंट, तो यहाँ पे बी सी की जगह क्या आएगा? थ्री पॉइंट, और ये तो हमको निकालना है, तो बड़ा आसान है निकालना।
से एफ ए फाइव इजी है।
देखो कैसे फाइंड करते हैं, ले चलते हैं इनको खोपचे में और सॉल्व हैं, सॉल्व करते हैं।
हाँ ले।
देखो भाई, देखो जी, आपके पास B C upon F A equal to E C upon E A आया है कि नहीं आया?
आया।
बी सी की वैल्यू थ्री पॉइंट सिक्स निकाल ली, हाँ या ना? एफ ए की वैल्यू पता करना है, ई सी की वैल्यू कितनी है? चार, ई ए की वैल्यू कितनी है? ट्वेल्व, चार से कितने बार गया? तीन बार गया, तो वन अपॉन थ्री लिख दूँ।
गया। हम्म।
चलो तो एफ ए वन जा कितना हो गया? एफ ए, और थ्री पॉइंट सिक्स इंटू कितना?
F A.
थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री थ्री जा नाइन प्लस वन कितना? टेन। बोलो आंसर कितना? टेन पॉइंट एट।
A.
तो भैया इसका आंसर आएगा ten point eight F A की वैल्यू, ये देखो भाई टेन पॉइंट एट। बोलो आ गया समझ में?
Yes sir.
केवल सिमिलर ट्रायंगल के बारे में इस तरीके से बातें की गई हैं, सिमिलर ट्रायंगल आपको उल्लू बना रहा है, ये हो गया। Find the area of the triangle E F A and area of the triangle B A F. लियो भाई ई एफ ए कहाँ है? ई कहाँ है? ई, ये है ई, ये है एफ और ये अपने पास में ए।
सबसे बड़ा।
ओके जी, चलो भाई बहुत ही सिंपल है, वन अपॉन टू बेस ई से ले करके पूरा का पूरा बेस आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा?
यस सर बारह।
हाँ भाई साहब बेस कितना बोलो? बारह। और एफ ए मेरे ख्याल से अब भी जस्ट मैंने निकाली है, निकाली ना, अब
Yes. Yes sir.
टेन पॉइंट
भी निकाले टेन पॉइंट एट, हाँ या ना?
हम्म।
तो इंटू कितना हो जाएगा? Ten point eight into ten point eight, yes और नो?
eight. Yes sir.
ओके यहाँ पे पॉइंट है बड़ा सा, दो से छः बार बोलो हाँ, तो six into ten point eight, six into ten point, चलो कर देता हूँ सॉल्व, सिक्स एट जा फोर्टी एट, बोलो यस, सिक्स जीरो जा जीरो, जीरो प्लस फोर कितना हुआ? फोर, और सिक्स वन जा कितना? सिक्स, तो आंसर आ गया सिक्सटी फोर पॉइंट एट।
Sixty four eight.
चलो देखते हैं सही करा कि नहीं करा।
कहाँ है भाई?
ऊपर है गया।
Area of the triangle E F A, area of the triangle E F A, हाँ बेस इनटू हाइट। ओह भैया हमने हाफ तो देखा ही नहीं शायद, आई थिंक नहीं हाफ तो कर दिया है, एक बार फिर से करते हैं।
सामने पूछा
हाफ बेस अपने पास कितना है, four plus eight, four plus eight, A C, A C, हाँ A, A plus four plus eight twelve है, इंटू हाइट, हाइट कितनी है अपने पास में ए एफ, हाइट अपने पास में कितनी है?
F A twelve two ten point
आ, जानते हो ये गलत क्यों हो गया?
वाई
ये गलत इसलिए हो गया क्योंकि राइट एंगल लेने का हमको राइट नहीं है। देखो कैसे समझ में आ जाएगा आपको, देखो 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 ध्यान से,
वही ना।
एंगल
अरे देखो देखो देखो, जो चीज इस पे राइट एंगल है वो लाइन इस पे कैसे हो जाएगी भाई? कुछ एंगल तो होगा ये थोड़ा सा, कि नहीं होगा?
हम्म। नहीं।
नहीं,
होगा।
होगा।
अरे भाई ये हमारे पास जो राइट एंगल है वो हमारे पास राइट एंगल ये वाली लाइन का है, ठीक है ना, और हमको पूछ रहा है ई एफ ए का एरिया। समझो हमको जो एरिया पूछ रहा है वो कौन सा, मैं ड्रॉ करता हूँ, गलती हो गई हम लोगों से, देखो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, हमसे कौन कौन सा एरिया पूछ रहा है, देखो देखो मैं ड्रॉ, हाँ not don't worry
न्यू पेज में करना।
sir इसको लेके चलो।
Don't worry, बिल्कुल लेके चलते हैं इसको। देखिए हमको जो एरिया चाहिए है, हमको एरिया चाहिए है ई एफ ए का। देख लो क्वेश्चन में जो आपको एरिया चाहिए है, find the area of the triangle E F A, yes और नो?
हाँ।
दिखा,
यस।
सर।
हाँ ई एफ ए का एरिया चाहिए। चलो भाई ई एफ ए का एरिया निकालते हैं। तो ई पॉइंट कहाँ है, एफ पॉइंट तो ये बच्चों है ना कि नहीं है, ओके।
है।
ई पॉइंट कहाँ है, ई पॉइंट यहाँ पे है, ई पॉइंट ये है, एफ पॉइंट ये है और ए पॉइंट ये है। देखो बच्चों प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर हमारे पास कोई राइट ट्रायंगल नहीं बन रहा है, कोई राइट ट्रायंगल नहीं बन रहा है।
नहीं।
आप सोचो कि अभी मैंने गलती क्या कर दी थी मालूम, अभी मैंने इस एंगल को राइट ट्रायंगल ले लिया था, ये एंगल, अरे भाई ये एंगल में थोड़ा सा ये एंगल भी मिला हुआ है, है ना, तो इतना तो राइट ट्रायंगल था ऊपर वाला, बट ये नीचे वाला एंगल अपन को पता नहीं है, बस यही गलती अपन से हो गई, इसलिए हमारा आंसर गलत आ गया।
नहीं।
अब आपको निकालना है एरिया इस ट्रायंगल का जिसको मैं शेड कर रहा हूं, थोड़ा सा और आपके अंदर फीलिंग आ जाए। ये देखिए जी, आराम से चलने दीजिए क्वेश्चन को, क्वेश्चन खतरनाक है। ये देखिए, आपको ये एरिया निकालना है, इस ट्रायंगल का एरिया आपको निकालना है, ठीक है। कैसे निकाल सकते हैं? आ, अब इस लाइन को मैं हटाता हूं तब हमको कुछ दिखना शुरू हो कि इसका एरिया हम कैसे निकालें। देखिए यहां पर हमारे पास दो ट्रायंगल मिल रहे हैं, ए, ये वाला तो हमको पूरा पार्ट चाहिए ना, तो ई एफ ए में ये हमारे पास दो ट्रायंगल हमको दिख रहे हैं। देखना बहुत सीरियस वाली बात हो रही है, ध्यान से देखना। दो ट्रायंगल आपको मैं दिखाऊंगा। एक तो ट्रायंगल आपके पास ये वाला, बोलो दिखा कि नहीं दिखा?
Yes sir.
एक ट्रायंगल आपके पास ये हो गया और इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी निकालने में, क्योंकि, क्योंकि 90 बन रहा है इसमें।
ए में तो नाइन्टी बन रहा है।
बोलो यस और नो।
Yes.
और दूसरा ट्रायंगल आपके पास जो ये भी है, इसमें भी 90 बन रहा है,
Yes.
ये बन रहा है 90। बोलिए यस और नो। चलिए इसका एरिया निकाल लेता हूँ हाफ। इसका बेस बोलिए ए से लेके बी तक की हाइट पता है, दूरी पता है कि नहीं पता?
Yes sir.
कितनी है?
Point eight.
ए से लेके बी तक कितना है?
नहीं नहीं है।
Ten point eight.
कहाँ है 10.8?
ए एफ की वैल्यू
ए से लेके बी, ए से लेके बी पता है क्या अपन को?
नहीं।
नहीं।
ए से लेके बी हमको नहीं पता, तो पहले हमको ए से लेके बी निकालना पड़ेगा उसके लिए। ओ, तो ए से लेके बी भी हमको नहीं पता।
ए सी पता है
वेट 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 वेट,
मेरे को लगता है
देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यहाँ पे लग रहा है। यहाँ पर जो आपका ट्रायंगल ई ए ई एफ है, ये जो है नीचे, okay, triangle A E F, ध्यान से देखो, ट्रायंगल ए ई एफ जो है वो किसका इनलार्जमेंट है?
twelve point
वो है ई बी सी का इनलार्जमेंट है कि नहीं है?
Yes sir.
है ना? ट्रायंगल ए ई एफ जो है वो ट्रायंगल ई बी सी का इनलार्जमेंट है कि नहीं है, पहले ये बताओ।
है सर।
है। तो एक एरिया रेशियो थ्योरम होती है, वो थ्योरम क्या कहती है, आपके सिलेबस में एरिया रेशियो थ्योरम है, वो कहती है कि दो ट्रायंगल आपके पास में अगर वो सिमिलर हैं तो उनके एरिया का रेशियो, मतलब triangle A E F upon triangle E B C, दोनों के एरिया का रेशियो उनकी कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स के स्क्वायर के रेशियो के इक्वल होगा, उनकी करस्पॉन्डिंग साइड्स के स्क्वायर के रेशियो के इक्वल। तो भैया ए ई एफ की एक साइड ले लो, कौन सी है भाई साहब? ए ई एफ की एक साइड, ए ई एफ, ये है ए, ये है एफ और ये है आपकी ई, ठीक है ना। तो आपकी जो साइड आपको मन की लगे आप ले लो। तो मेरे को मन की लग रही है कौन सी? मेरे को मन की लग रही है ए ई। कौन सी लग रही है? ए ई। तो मैं ले लेता हूं ए ई का स्क्वायर अपॉन, अब बेटा जो बी ई सी है, बी ई सी, बी ई सी की साइड ले लीजिए कोई सी, तो बी ई सी की साइड ले लीजिए, बी ई सी की साइड ले लीजिए ई सी, क्या ले लीजिए? ई सी। हाँ, तो ई सी आपको पता है ना कितने की थी बताइए भाई?
हम्म ई सी फोर
ए ए ई बी आपको ई सी पता है, तो यहाँ पे अपन ने ले लिया ई सी का स्क्वायर, ई सी का स्क्वायर।
स्क्वायर।
रुकना अब, अब क्वेश्चन पे वापस चलो। क्वेश्चन एक हेल्प दे रखी है आपको, क्वेश्चन ने हेल्प दे रखी है, find the area of the triangle E F A and find the area of the triangle B A F.
और
चलिए और में है, मतलब यहाँ पे एरिया तो हमको दिया नहीं है, खुद ही हमको निकालना पड़ेगा। वेट वेट वेट, हाँ बेटा बोलो,
सर नीचे वाला निकाल।
सर हम हम्म, खत्म करते हैं आज।
वेट वेट, A E square, A E square की वैल्यू हम रखते हैं, देखो ये ए से लेके ई हो गया, ये आठ है और ये चार है, तो आठ और चार बारह का स्क्वायर हुआ कि नहीं हुआ?
मन भी नहीं कर रहा है। Yes yes sir.
और ई सी, ई सी कितनी है मेरे पास? फोर का स्क्वायर कितना हो गया?
Sixteen.
Sixteen. Okay, one forty four upon
One forty four. Sixteen.
Sixteen नौ बार में कट जाएगा sir.
sixteen कितना हुआ?
Nine.
नाइन। ये हमारे पास आया है triangle A E F upon triangle E B C का रेशियो इक्वल टू नाइन आया है।
E B C.
अब वेट करना पड़ेगा थोड़ा। चलिए देखिए, अब हम, अब देखिए जो ई बी सी का एरिया दिया है इस क्वेश्चन ने फोर पॉइंट टू ऑलरेडी दे करके बैठा हुआ है, तो अपना काम बहुत आसान हो चुका है अब। तो हमारे पास देखिए हमको ए ई एफ का एरिया निकालना है, बहुत सुंदर बात है। तो ट्रायंगल ए ई एफ का एरिया मैं लिख सकता हूँ ट्रायंगल ए ई एफ, अगर मैं ऊपर रोक लूँगा इसको तो ये हो जाएगा nine multiply by triangle E B C का एरिया। और आप क्वेश्चन में देखिए ट्रायंगल ई बी सी का एरिया आपको कितना दिया है, फोर पॉइंट टू।
Point two.
तो यहाँ पे मैं फोर पॉइंट टू का मल्टीप्लाई कर देता हूँ, फोर पॉइंट टू। तो आंसर देखिए फोर पॉइंट टू में नाइन का मल्टीप्लाई तो आप लोग कर ही लोगे, फिर भी मैं कर देता हूँ। नाइन टू जा एट्टीन, कैरी आई कितनी वन, ओके, नाइन फोर जा thirty six plus thirty seven, answer thirty six thirty seven point eight centimetre square, unit square, square unit, ये आंसर आपका आ जाएगा।
Nine four thirty seven point eight.
चेक करते हैं थर्टी सेवन पॉइंट एट सही है कि गलत है।
थर्टी सेवन पॉइंट एट, ये देखिए बिल्कुल सही है, थर्टी सेवन पॉइंट एट, ठीक है। अब इसके बाद पूछा है last triangle of the area B A F. देखो बी ए एफ का एरिया पूछा है, ये है बी, ये है ए, ये है एफ। अरे भाई ये तो बहुत आसान है, हाफ बेस इंटू हाइट लगना है, हाफ बेस इंटू हाइट लगना है।
वही तो।
तो देखिए ए एफ तो आप निकाल चुके हो, बोले यस और नो। ए एफ तो आपके पास ऑलरेडी है, है कि नहीं है?
Yes yes.
और रही बात बी ए की, रही बात किसकी?
B
बी ए की। तो बी ए आप कैसे पता करोगे भाई, बी ए आप कैसे पता करोगे, बाकी चीज़ तो आपके पास दी नहीं है। तो आइए देखते हैं, वन अपॉइंट टू बेस अपने पास ए एफ तो निकल चुका था, इंटू ए बी, इंटू कितना ए बी।
A B.
तो ए बी सेवन पॉइंट दे रखा है कितना, one five, seven point one five.
Five.
जरा तलाश करो ये ए बी आया कहाँ से, सेवन पॉइंट वन फाइव क्या कहीं हमारे पास वैल्यू दे रखी है क्या, देखते हैं।
जी मैं अभी तलाश कर रहा हूँ मैं।
Seven point one five, okay A B नहीं, हमें कोई क्वेश्चन में सेवन पॉइंट वन फाइव वैल्यू नहीं दी गई है।
ये अपने से
फिर आपको वैल्यू इसकी भी कंपैरिजन करके निकालनी पड़ेगी। जैसे रेशियो बनाते हो ना आप, this upon this equal to this upon this, तो वो कुछ ना कुछ करके आपको वैल्यू भी इसकी निकालनी पड़ेगी, क्योंकि सेवन पॉइंट वन फाइव देखिए इनका सोल्यूशन जो दिया गया है वहां पे भी सेवन पॉइंट वन फाइव कहीं से वैल्यू दी नहीं है, डायरेक्टली इन लोगों ने वैल्यू पुट कर दी है सेवन पॉइंट वन फाइव की। तो सेवन पॉइंट वन फाइव पहले हमको निकालना पड़ेगा भाई कि सेवन पॉइंट वन फाइव आएगा कैसे, ठीक है। नहीं पाइथागोरस यहाँ पे आप लगाने की सोच रहे हैं तो मेरे ख्याल से नहीं सक्सेस हो पाएंगे।
वही सर।
अगर आप पाइथागोरस की बात करते हैं तो देखिए आपके पास क्या आपको बी एफ पता है? अगर आपको बी एफ पता होगा, ए, ए एफ तो पता है, अगर आपको बी एफ पता होगा तो पाइथागोरस थ्योरम लगा लेंगे। तो इसमें एक बार फिर से आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें आपको रेशियो रूल लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको इसमें मेहनत करनी पड़ेगी इस क्वेश्चन में, तब ये पूरा का पूरा सॉल्व होगा। ट्रायंगल के क्वेश्चन वैसे भी थोड़े से टेढ़े हुआ करते हैं। Okay done.